बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है bio assay, ठीक है जी। बायो कहते हैं लाइफ को और एसे कहते हैं पोटेंसी को, ठीक है जी। अब पोटेंसी या इसको क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव मेजरमेंट को भी ऐसे कहते हैं। क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव मेजरमेंट भी क्या, बेसिकली जब भी ड्रग कोई ड्रग कोई मार्केट में आती है न्यू ड्रग, तो उसका ऐसे चेक किया जाता है ना कि उसकी पोटेंसी कितनी है और स्टैंडर्ड के साथ जो है कंपेयर की जाती है। अब अगर यही ऐसे यही पोटेंसी अगर किसी लाइफ को यूज़ करके, किसी एनिमल को यूज़ करके आ, किया जाए तो उसको हम कहते हैं bio assay. मतलब कि ड्रग को एनिमल पे यूज़ करके उसका एसे डिटरमाइन किया जाए तो इसको हम कहते हैं bio assay. Otherwise bio assay के जो है तीन टाइप्स होते हैं। एक होता है केमिकल एसे, ठीक है जी, उसको दूसरा होता है इम्यूनो एसे और तीसरा होता है bio assay. केमिकल एसे क्या होता है कि जब आपको ड्रग का स्ट्रक्चर पता होता है, केमिकल कंपोजिशन पता होता है, तो उसके आप केमिकली ऐसे फाइंड करना शुरू कर देते हैं, तो इसको हम कहते हैं केमिकल एसे। लाइकवाइज क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव मेजरमेंट करते हैं इस केमिकल एसे में कि कित, किस अमाउंट तक, किस हद तक जो है एक्टिव इंग्रेडिएंट मौजूद है। पर ये तब कर सकते हैं आप जब आपको ड्रग का स्ट्रक्चर या कंपोजिशन पता होती है। उसके बाद इम्यूनो एसे, ठीक है जी। इम्यूनो एसे में क्या होता है, आपको नॉन एंटीजन के थ्रू अननोन एंटीबॉडीज फाइंड करनी होती हैं, या उसके अलावा नॉन एंटीबॉडीज के थ्रू अननोन एंटीजन फाइंड करनी होती हैं। ये वाइस वर्सा का एक ऐसे होता है, ठीक है जी। लाइकवाइज आप ब्लड सैंपल लेंगे, उसमें आप फाइंड करेंगे कि इसमें कौन सा एंटीजन है, तो वो आप पुट करेंगे किसी नॉन एंटीबायोटिक्स वाले सैंपल में, तो आपको पता चलेगा। अगर उनकी बॉन्डिंग हो जाती है, कॉम्प्लेक्स बन जाता है, रिएक्शन हो जाता है, तो हम इस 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 वाले ऐसे को कहते हैं इम्यूनो एसे, ठीक है जी। उसके बाद आता है bio assay. Bio assay मैंने बता दिया, अगर आप किसी ड्रग को या ऐसे किस पे डिटरमाइन करें, किसी लाइफ पे, किसी एनिमल को यूज़ करके करें, तो उसको हम कहते हैं bio assay. अच्छा जी, bio assay की नीड क्या है, आ, कब करते हैं और इसके एडवांटेजेस क्या क्या होते हैं, ठीक है जी। हम अब इसको डिस्कस करते हैं नीड को, ठीक है जी। नीड क्या होती है, <clears throat> कब नीड पड़ती है। अच्छा जी, नीड ऐसे होती है कि जब आपको ड्रग का जो है केमिकल स्ट्रक्चर पता ना हो, ठीक है जी। अगर आपको ड्रग का केमिकल स्ट्रक्चर पता होगा तो आप केमिकल एसे के थ्रू चले जाओगे, तब आप bio assay करते हो। अगर ड्रग आपको ड्रग की केमिकल कंपोजिशन पता ना हो, तब आप बायो एसे करोगे। अदरवाइज आप अगर पता होगी तो आप केमिकल एसे की तरफ जाओगे। अगर आपको ड्रग का एक्टिव इंग्रेडिएंट पता ना हो, अगर आपको ड्रग का फार्माकोलॉजिकल एक्शन पता ना हो, ठीक है जी, अगर आपको ड्रग कॉम्प्लेक्स फॉर्म में हो, ठीक है जी, अगर आपको ड्रग, अ, सेपरेशन ना कर सको, ठीक है जी, ड्रग इतनी कॉम्प्लेक्स नेचर में हो कि उसको आप सेपरेट भी ना कर सको, तो इन सारी वजूहात के बेसिस पे आप जो एसे परफॉर्म करोगे वो होगा बायो एसे, ठीक है जी। या कुछ ड्रग्स ऐसी होती हैं जिनके स्ट्रक्चर तो वे डिफरेंट होते हैं पर उनका फार्माकोलॉजिकल एक्शन जो होता है वो सेम होता है, जैसे कि डिजॉक्सिन या जिटॉक्सिन, जिटीटॉक्सिन, ये सारे के सारे जो होते हैं ये इनके स्ट्रक्चर डिफरेंट होते हैं पर उनका फार्माकोलॉजी एक्शन जो होता है ना वो सेम का सेम ही रहता है। तो इन सारी इन इन वजूहात के बेसिस के, इन ज़रूरियात के बेसिस पे जो है हम बायो एसे करते हैं, अदरवाइज हम केमिकल एसे परफॉर्म कर सकते हैं। अच्छा जी, एडवांटेजेस क्या क्या होते हैं भाई? अगर हाँ, एडवांटेजेस ये होते हैं कि हमें लाइकवाइज एडवांट आप एडवांटेजेस आपकी कुछ सिमिलर वही होंगे, क्योंकि देखें अगर आपके पास ड्रग का स्ट्रक्चर पता नहीं है तो आप क्या करोगे, बायो एसे के थ्रू उसको डिटरमाइन कर लोगे, ठीक है ना, उसकी पोटेंसी, उसकी एफिकेसी, उसकी टी डी फिफ्टी और एल डी फिफ्टी, क्योंकि देखें ना ऐसे में हम क्या करते हैं, डोज देते हैं, एनिमल को डोज देते हैं, हम देखते हैं ये किस डोज पे जो है ड्रग हमारी इफेक्टिव है और किस डोज में हमारी टॉक्सिक हो रही है, किस डोज में हमारी डेथ खास कर रही है। तो एल डी फिफ्टी और टी डी फिफ्टी में हम बायो एसे के थ्रू फाइंड कर लेते हैं। ये भी क्या है हमारा एल डी फिफ्टी और इसके अलावा हम टी डी फिफ्टी भी फाइंड कर सकते हैं इसके, इससे बायो एसे से, ठीक है जी। और ड्रग का जो स्ट्रक्चर अवेलेबल नहीं होगा तो उस ड्रग्स का जिनका स्ट्रक्चर अवेलेबल नहीं है, जिनकी कंपोजिशन आपको पता नहीं है, जिनका सेपरेशन नहीं कर सकते, उनकी जो है आप फाइंड कर सकते हैं। और उसके अलावा आप स्पेसिटी ये आप डिटरमाइन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कि कौन सी एंटीबायोटिक किस माइक्रोब के लिए इफेक्टिव है, ठीक है जी। जैसे कि, अ, अ, पेनिसिलिन होती है, ठीक है, लाइकवाइज पेनिसिलिन, पेनिसिलिन इफेक्टिव नहीं होती ग्राम नेगेटिव के लिए, ठीक है जी, पेनिसिलिन नेगेटिव के लिए इफेक्टिव नहीं होती, पर ये यही पेनिसिलिन पॉजिटिव के लिए इफेक्टिव होती है। तो ये क्या है, ये डिटर्मिनेशन है, स्पेसिफिसिटी हम डिटरमाइन कर रहे हैं बायोएसे के थ्रू, ठीक है ना। ये एडवांटेजेस होते हैं इस चीज़ के। उसके अलावा हम बायोएसे की में बात, बात करेंगे फर्दर कि हमने क्या करना क्या होता है इस बायोएसे में पूरे के पूरे में हमने स्टैंडर्ड और जो है सैंपल की रिजल्ट्स को जो है कंपेयर करना होता है, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन लेते हैं, सैंपल सॉल्यूशन लेते हैं, दोनों के दोनों इंजेक्ट किए जाते हैं, यूज़ किए जाते हैं एनिमल्स पे। उसके बाद उन दोनों का कंपैरिजन किया जाता है कि हाँ कौन सा जो है हमारा हमारा सैंपल आया, हमारा सैंपल स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा, या उससे भी कम रिस्पॉन्स दे रहा है। अगर हमारा सैंपल स्टैंडर्ड से बढ़ के रिस्पॉन्स दे रहा है तो it is very good, otherwise अगर हमारा स्टैंडर्ड से बहुत ज़्यादा कम रिस्पॉन्स जनरेट कर रहा है तो it means it is not more eligible, ठीक है ना। तो हम डिटरमाइन डिटर्मिनेशन कर लेते हैं इन ड्रग्स की, जो भी नई ड्रग्स मार्केट में आती हैं तो उनकी हम आ, ऐसे वगैरह टेस्ट कर लेते हैं एनिमल्स को यूज़ करके, ठीक है जी। अब हम करना यह होता है कि हमें ऐसे डिटरमाइन करना है, हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे bioassay of insulin, जिसमें हम इंसुलिन की स्टैंडर्ड प्रिपरेशन और sample preparation by using the animal वो फाइंड आउट करेंगे कि कौन सा रिस्पांस जनरेट हो रहा है, और हम समझने की कोशिश करेंगे कि bioassay of insulin कैसे किया जाता है।